आज मैं आपको इंडियाओं मिलने वाली बिग साइज सेवन्शेटर कार्ट के बारें बताऊंगा जिनि में आपको ज़्यादा स्पेस और ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं इन गाड़ें के अंदर आपको काफी ज़्यादा स्पेस मिलता ही है साथ ये भार्षे भी काफी बड़ी है साइज में ये इतनी बड़ी है कि अगर इन गाड़ें के पास में आप फोर्चुनल को भी खड़ा कर दोगे तो वो भी इन बिग साइज एशुईज के सामने बच्ची लगेगी तो चलो देखते हैं कौन सी ओ बिग साइज एशुईज लेंड रोवर रेंज रोवर ये लेंड रोवर कमपनी का सबसे फ्लेक्सिप और सबसे लग्जिरिस मोडल है जिसके अंदरे से अलग-अलग ये गाड़ी आपको मल्टीबल सीटिंग केफिसिटी ओफर करती है जैसे कि इसमें आपको 4, 5 और 7 सीट्स दी जाती है इस इस दा फर्स टाइम जब रेंज रोवर ने अपनी फ्लेक्सिप मोडल में 7 सीट्स ओफर की हो जो कि इस SUV के लोंग वील बेस मोडल में आवेलेबल है कमपनी ने खुद कहा है कि ये 3 डोव की सीट्स काफी जिदा कमफर्टेवल है जिन पर आप 2-6-6 फिट के बंदे अराम से बिटा सकते हो और ये बात विल्कुल सही है क्योंकि इस गाड़ी की लेंद 5 मिटर से भी ज़्यादा है और इसका वील बेस है 3 मिटर का तो इस पेस और कमफर्ट तो इस गाड़ी में आपको मिलेगा ही इस गाड़ी की लुक्स को देखो कितनी गजब है रोड ब्रिजेंस मत इस गाड़े के कोई मुकबला नहीं है इसके साइज को एक लाइन में डिसक्राइब करूँ तो ये सड़क पर चलता हुआ एक परकार का हाती है इस गाड़े का इंट्रियर तो इतना लग्जिरिश है कि इसके अंदर गुशते ही आपको ऐसा लगेगा जैसे कि आप फाइस्टार होटल के कमरे में गुश गए हो इसके पूरी इंट्रियर में आपको लेदर मिलता है जिसके साथ में क्रोम और वूडन फिनिस काफी attractive looks देते हैं इसके इंट्रियर को इसके इंट्रियर को देखने के बाद तो आप लोग एक ही बात बोलोगे इसके dashboard में आपको 13.1 inches की floating touch screen system मिलता है और पीछे के passengers के लिए भी दो बड़े-बड़े 11.4 inches की screens मिलते हैं और इसमें second row के armrest में आपको 18 inches का test screen controller मिलता है जिससे आप इसके sunroof, rear seats और AC को control कर सकते हो और इस SUV में का जो सबसे high-end top model, SUV model आता है उसमें आपको केवल 4 seats मिलती है और इसके interior को देखकर तो आपका दिमाग घूम जाएगा लेकिन इसके 7 chitter वाले model की price start होती है 2.68 crore से और top model की केमाज आती है 3.43 crore रूपीज एक showroom तो अगर आप एक range rover लेना साते हो, वो भी 7 chitter तो इस गाड़ी को आप करीज सकते हो जिसके अंदर आपको एक 3.6 cylinder petrol engine दिया गया है जिसके power of 400 HP की और 550 Nm का torque है और एक दूसरा engine है 3 liter का diesel engine जिसके power of 351 HP की और torque 700 Nm का और इस गाड़ी के अंदर आपको एक 4.4 liter का 2-in turbo charged V8 engine दिया गया है जो कि 530 HP की power के साथ 750 Nm का torque generate करता है अगली जो गाड़ी है वो है Mercedes की GLS दोस्तों Mercedes GLS इंडिया में कई सलों से एक most popular luxury 7-seater car रही है जिसने आज तक अपना रूत्बा बरकरा रखा है Mercedes की ये गाड़ी आईश्योंवी segment की ass class मानी जाती है जिसके अंदर आपको full VIP 7-seats मिलती है इस गाड़ी के looks काफी bold है और ये गाड़ी दिखने में काफी बड़ी है जिसमें आपको 20-inch के alloys मिलते है और front में आपको Mercedes की iconic dual line grill मिलती है जिसमें Mercedes का बड़ा सा logo देखने को मिल जाता है market में कई सरी 7-seater गाड़ी है मुझूद है लेकिन जो बाच GLS में है वो और किसी में नहीं इसकी third row इतनी comfortable है जिन पर बच्चे ही नहीं बलकि adults को भी बिना किसी की दिक्कत के आराम से बिठाया जा सकता है और long journeys में भी कोई दिक्कत नहीं होगी इस SUV का interior पुरा S-class वाला feel देता है dashboard में आपको digital instrument cluster और infotainment screen एक दूसरे से connected मिलती है center console का design ऐसा है जैसे कि यहाँ पर दो handles दे गए हो interior में आपको full leather के साथ chrome और wood का combination मिलता है जो एक royal feel देता है और इस गाड़ी में आपको बड़ा सा panoramic sunroof मिल जाता है second row seats में armrest में आपको touch screen controller मिल जाता है जिससे आप पीछे बेटे बेटे ही गाड़ी के कई सारे functions को control कर सकते हो luxury और size में बड़ी होने के साथ साथ यह गाड़ी काफी powerful भी है जिसमें आपको 4 लिटर का V8 by turbo petrol engine दिया गया है तो 557 HP के power के साथ 730 Nm का torque generate गरता है जिसमें आपको hybrid का भी configuration दिया जाता है GLS में आपको एक bouncing का भी option मिलता है जिसकी मदद से आप इस गाड़ी को off-roading के दोरान bouncing करवा के आसानी से किसी भी condition से बाहर निकल सकते हो और साथ ही bouncing feature से आप इस car को dancing car भी बना सकते हो Mercedes की Ice Class 760 SUV आपको 1.2 crore रुपीज से लगर 2.92 crore रुपीज एक शुरू में मिल जाएगी Land Rover Defender यह है एक और Land Rover की सबसे popular SUV जो size में इतनी बड़ी है कि मानों सटक पर कोई छोड़ा truck चल रहा हो 20 inches के alloys और इस गाड़ी के बोकाली looks इसको जबरदस road presence देते हैं जब से यह SUV इंडिया में लोन चुई है तब से इसकी popularity और demand लगातार बढ़ती ही जा रही है जिसका main कारण है इस गाड़ी के बोकाली looks, interior, off-roading capabilities और अब तो यह गाड़ी हर एक नेता और businessmen के काफिले में AJ main car देखने को मिल जाएगी यह गाड़ी इन लोगों की पहली पसंद बन चुकी है जो अपने आपको एक powerful इंसन दिखाना चाहते हैं Defender में आपको 5, 6 और 7 sitting capacity मिलती है Defender में आपको 2 लिटर का turbo petrol engine मिलता है जो 300 HP के power के साथ 400 NM का torque generate करता है आज के time में Defender एक popular car है जिसे अब 94 लक रुपीज से लेकर 2.3 क्रो रुपीज एक शुरू में खरीच सकते हो जिसमें आपको Defender 90, 110, 130 ये तीन अलग-अलग variants मिलेंगे जिनकी size और capacity अलग-अलग है लिस्ट में अगली 7-seater गाड़ी है इंडिया की most loved 7-seater SUV BMW X7 जो कि आज की समय में हर एक middle class बंदे का dream है ये भी एक full size 7-seater luxury vehicle है जिसके looks का तो हर कोई fan है BMW X7 Mercedes की GLS के टेकर की SUV है और हमेशा से ही इन दोनों गाड़ियों की rivalry रही है इस गाड़ी के looks की जितनी तारिफ पर है उतनी कम है 22 inches के बड़े aloys और front में BMW की remarkable grill जो की chrome finishing में काफ़े aggressive लगती है और इसमें आपको BMW के splitted headlamps मिल जाते हैं overall side profile को ले लो चाहिए rear looks को गाड़ी एक नमर है looks के माबले में इसके interior में 14.9 inches की central infotainment screen मिलती है जो BMW के ID8 new operating system पर काम करती है central console में controlling buttons मिल जाते हैं जो की wooden और chrome finishing के साथ बड़िया looks देते हैं BMW की second row में captain seats दी जाती है इसकी सभी seats काफी comfortable है और thigh draw की seats भी adults के लिए best रहती है BMW XA1 में power के लिए 3 liter का diesel engine दिया गया है जिसकी power है 335 hp की और 700 newton meter का torque है और एक 3 liter का petrol engine भी मिल जाता है जिसकी power है 375 hp की और 520 newton meter का torque मिल जाता है इस engine में अगर आप BMW XA1 करीना चाते हो तो इसकी price start होती है 1.24 crore रूपीज से और top model की किमत जाती है 1.26 crore रूपीज एक showroom हमारी इस लिस्ट की अगली गाड़ी जो दुनिया की सबसे सुलक्सी तैश्यों भी मानी जाती है वो गाड़ी है वोलो की XC90 जो की एक 7-seater car है और यह वोलो की सबसे महांगी car है इंडिया के अंदर जिसका केवल एक ही variant आता है इसके अंदर आपको 2 liter turbo petrol with mild hybrid जो की 48 volt electric motor से जुडावा है यह engine 300 HP की power के साथ 420 newton meter का torque generate कर देता है वोलो की इस गाड़ी में आपको panoramic sunroof, four zone climate control, ventilated seats, 12.3 inch का digital instrument cluster और एक 9 inch का infotainment, touch screen system, seven airbags और ADAS जैसे add-on features इस गाड़ी में दिये जाते हैं अगर आप एक मजबूत और strong cars आते हैं तो वोलो XC90 आपके लिए based रहेग जैसे आप 96.50 लाइक रुपीज एक showroom देकर खरीच सकते हो Land Rover Discovery इस लिष्ट में Land Rover की एक और seven cheater luxury car है Land Rover Discovery इसके नाम से आप यह अंदजा लगा सकते हो कि यह गाड़ी उन लोगों के लिए best option हो सकती है जो कि ज़्यादा तर discoveries करते रहते हैं जैसे कि wildlife photographers, travelers, researchers और यह family के लिए भी एक number one car है जिसमें 2-liter petrol, 3-liter petrol और 3-liter diesel engine दिया जाता है with mild hybrid technology की साथ Land Rover Discovery के looks तो काफ़ी aggressive है जो कि आपको एक royal feel देती है इसके interior में भी आपको comfort और space के मामले में कोई दिकत देखने को नहीं मिलती है interior में leather का perfect use किया गया है और इसके अंदर आपको seven sitting capacity मिल जाती है तो आप साथ लोगों को आराम से बिना किसी दिकत के बिठा सकते हो Land Rover Discovery की price start होती है 95.65 lakh rupees से और top model की किम्म जाती है 1.3 crore rupees एक showroom So guys यह है इंडिया में available big size seven sitter cars जिनकी price तो एक रोट से start होती है इन सबी गाड़ियों में comfort और space की दिकत नहीं होती है 3rd row की seats पर भी adults बिना किसी दिकत के Long Zernis पर जा सकते हैं इन में से कौन से गाड़िया आपकी dream car है comments में जुरू बताना और एसी वीडियो देखने के लिए इस channel को subscribe करना बिलकूल मत भूलना